नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। Bihar की राजनीतिक गलियारे में इन दिनों Tejashwi Yadav के ताजपोशी के बड़े संकेत मिलने लगे हैं, जहां ऐसा माना जा रहा है कि किसी भी वक्त आने वाले समय में Tejashwi Yadav की ताजपोशी हो सकती है और प्रदेश के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी कुर्सी 18 सालों के बाद Tejashwi Yadav को सौंप सकते हैं। हालांकि अगर बीते महीनों के बयानों को लेकर देखा जाए तो जदयू ने इस बात को साफ कर दिया है कि साल 2025 से पहले ये मुमकिन नहीं है। नीतीश कुमार ने इस बात का सार्वजनिक तौर पर ऐलान भी कर दिया है कि आने वाला विधानसभा चुनाव जो कि साल 2025 में लड़ा जाएगा वो Tejashwi Yadav के नेतृत्व में महागठबंधन की तरफ से लड़ा जाएगा। लेकिन साल 2023 में ही Tejashwi Yadav को लेकर कई कयास लगाए जा रहे हैं और ऐसा माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के फैसलों पर आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव यानी कि उनके बड़े भाई की छाप दिखने लगी है। Bihar में भले ही सरकार नीतीश कुमार की हो, लेकिन नीतिगत फैसलों पर छाप Tejashwi Yadav की होती है। नीतीश कुमार भले ही मुख्यमंत्री हों, लेकिन निर्णय लेने में सबसे आगे Tejashwi Yadav ही नजर आते हैं। दरअसल Bihar में कहने को नीतीश कुमार की सरकार है, लेकिन नीतिगत फैसलों पर डिप्टी सीएम और आरजेडी नेता Tejashwi Yadav की छाप साफ दिखाई दे रही है। जिन बातों से नीतीश कुमार दूर भागते रहे हैं, अब वो अपने ही फैसलों में पलटने लगे हैं। ऐसे से यह लगने लगा है कि Bihar में कहने को भले ही नीतीश कुमार सरकार चला रहे हैं, लेकिन फैसले वे अपनी डिप्टी CM Tejashwi Yadav की मर्जी से ले रहे हैं। हालांकि राजनीतिक विश्लेषक इसे चुनाव के मौसम में सरकार के तरकश से निकले हुए तीर बता रहे हैं। नीतीश कुमार हमेशा ये कहते हैं कि क्राइम, करप्शन और कम्युनलिज्म से कोई समझौता नहीं करेंगे। उनकी सरकार ना किसी को फंसाती है और ना किसी को बचाती है। हालांकि नीतीश कुमार ने काफी हद तक इसका पालन किया है। इन्होंने ना सिर्फ बड़े अपराधियों की नकेल अपने शुरुआती शासनकाल में कसी, बल्कि उनके बाहर आने का रास्ता भी अवरुद्ध कर दिया। आनंद मोहन की रिहाई के लिए नीतीश ने जो कदम उठाया उसका राजनीतिक नफा नुकसान तो समय पर पता चलेगा, लेकिन इतना तय है कि उन्होंने खुद अपनी मर्जी से यह कदम नहीं उठाया होगा। कारा कानून में संशोधन कर नीतीश ने न सिर्फ आनंद मोहन की रिहाई की राह आसान बनाई, बल्कि अन्य 26 लोगों के जेल से बाहर आने का मार्ग प्रशस्त किया। एक वरिष्ठ पत्रकार कहते हैं कि ये फैसला विशुद्ध रूप से आरजेडी यानी Tejashwi Yadav का है। ये भी संभव है कि इसके लिए आरजेडी प्रमुख lalu Yadav ने भी नीतीश पर दबाव डाला हो। नीतीश कुमार ने सजायाफ्ता लोगों के लिए 2016 में जब आरक्षण का लाभ खत्म करने का कानून बताया और बनाया तो वो उनकी रिहाई की बात तो सोच भी नहीं सकते थे।
बताते चले कि नीतीश कुमार हाल तक इस जिद पर अड़े हुए थे कि जो पिएगा वो मरेगा, मुआवजे का तो सवाल ही नहीं। सारण में जब जहरीली शराब से मौतें हुई तो मुआवजे का मुद्दा विपक्ष ने बड़ी तलखी से उठाया था। बीजेपी अब विपक्ष में है। मोतिहारी में जहरीली शराब से मौतों का सिलसिला जब शुरू हुआ तो विपक्ष में बैठी बीजेपी को इसे उछालने का मौका मिल गया, लेकिन उसकी सारी उम्मीदों पर तब पानी फिर गया जब नीतीश कुमार ने सीएम रिलीफ फंड से मरने वालों के परिजनों के मुआवजे का ऐलान कर दिया। बीजेपी की बोलती बंद हो गई। विपक्ष में रहते आरजेडी ने भी यह मुद्दा गंभीरता से उठाया हुआ है। नीतीश कुमार के इस मानस परिवर्तन से यही अनुमान लगाया जाता है कि आरजेडी के दबाव में नीतीश ने मुआवजे की घोषणा की। वरिष्ठ पत्रकार बताते हैं कि शराबबंदी कानून के इस लचीले रुख का सीधा श्रेय Tejashwi Yadav को जाता है। अगर आगे दो और महत्वपूर्ण फैसले हो जाए तो कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी। एक फैसला तो शराबबंदी कानून के तहत गिरफ्तार कर जेलों में ठूसे गए लोगों की रिहाई का है और दूसरा फैसला आरोपियों को आम माफी का हो सकता है। लोकसभा और विधानसभा चुनावों के मद्देनजर नाराज लोगों को पटाने का ये प्रयास होगा। बहरहाल अनुमान लगाया जाता है कि Tejashwi Yadav को bihar में स्थापित करने के लिए नीतीश कुमार ऐसा कर रहे हैं, वे उनकी हर सलाह को अमल में ला रहे हैं। हो सकता है कि इसका दबाव lalu yadav की ओर से हो। वैसे भी नीतीश कुमार ने राष्ट्रीय राजनीति में अपनी जो भूमिका चुन ली है उसमें राज्य चलाने का समय उन्हें शायद ही मिल पाए। इसलिए फिलहाल तेजस्वी की ताजपोशी तो नहीं होगी, लेकिन परोक्ष तौर पर सरकार वही चलाएंगे। अब तो लालू प्रसाद यादव भी patna आ चुके हैं, इसलिए राजनीतिक फैसलों में अब कोई विलंब शायद ही हो। कुल मिलाकर सियासी गलियारों में चर्चा है कि नीतीश कुमार ऐसे ना थे। बीजेपी के साथ रहते हुए उन्होंने कोई भी फैसला आजादी से लिया। mahagathbandhan के साथ आने के बाद ऐसा नहीं है। नीतीश कुमार के फैसलों पर lalu yadav और राजद की छाप दिखने लगी है। जानकार भी ये मानते हैं कि नीतीश कुमार अब धीरे-धीरे सत्ता Tejashwi Yadav के हाथ में सौंप देंगे। Bihar की सत्ता लालू प्रसाद यादव के छोटे लाल यानी कि डेप्यूटी CM Tejashwi Yadav के हाथों कभी भी सौंपी जा सकती है और ये कयास इसीलिए क्योंकि नीतीश कुमार के फैसलों पर आरजेडी और Tejashwi Yadav की छाप साफ नजर आ रही है। वो जिन फैसलों को कभी स्वीकार नहीं कर सकते थे, आज वो फैसले नीतीश कुमार ने ले लिए हैं। कई संशोधन किए जा रहे हैं, कई बड़े बदलाव देखे जा रहे हैं और ये एक बड़ा हिंट है bihar की राजनीति में कि कुछ अलग, कुछ बड़ा होने वाला है आने वाले दिनों में और एक बड़ा पलटवार देखने को मिल सकता है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही है। कई खबरों के लिए हमारे साथ बनी रहे News4Nation में। नमस्कार।